शारदिय नवरात्री में महा अश्टमी व्रत या दुर्गा अश्टमी व्रत का विशेस महत्व होता है नवरात्री के आठमी दिन मा महागौरी की पूजा की जाती है ये दुर्गा मा का आठमा स्वरूप है जैसा की नाम से ही पता चल रहा है कि मा का वर्ण गौर है मा की उपमा शंक, चंद्र और कुंद के फूल से दी जाती है मा के सभी वस्त्र और आभूशन सफीध है मानेता है कि अश्ट वर्षा भवीद गौरी यानि मा की आयू आठ वर्ष की मानी गई है यही कारण है कि इन्हें श्वेतांबर धरा कहा गया है मा की चार भुजाए हैं मा का वाहन व्रिशव है अता मा को व्रिशा रुढ़ा भी कहा गया है मा महागौरी की चार भुजाए है इनके उपर वाला दाया हाथ अभय मुद्रा में है नीचे वाले हाथ में त्रिशूल है उपर वाले बाय हाथ में डमरू और नीचे वाला बाया हाथ वर्मुद्रा में है मा बेहद ही शांत मुद्रा में है मा भगवान शिव को पती रूप में प्राप्ट करना चाहती थी जिसके चलते इन्होंने बेहत कठूर तपस्या की थी यही कारण है कि मा का शरीर इतनी कठूर तपस्या से काला पड़ गया था फिर मा ने अपने काले रंग को गौर वर्ण का करने के लिए तपस्या की मा के तपस्या से प्रसन्न होकर शिव जी ने उनके वर्ण को टांती में बना दिया इससे मा का रूप फिर से गौर हो गया यही कारण है कि मा के इस रूप को महागौरी कहा जाता है मा महागौरी अमोग फलदाईनी है मा की पूजा करने से भक्तों के कल्मश दूल जाती है साथ ही सभी पाप नश्ठ हो जाती है सच्चे मन और पूरी श्रद्धा से अगर महागौरी की पूजा आर्चना उपासना आरात्ना की जाए तो यह बेहत कल्यान कारी होता है मा की क्रिपा अपने भक्तों पर हमेशा ही बने रहती है और इनकी क्रिपा से ही भक्तों को अलोक एक सिध्यां भी प्राप्त होती है इन मंत्रों से मा महागौरी की उपासना करें श्वेते व्रिशे समारूढा श्वेतांबर धरा शुचिह महागौरी शुभम्दध्यांत्र महादेव प्रमोददो या देवी सर्व भूतेशु मागौरी रूपेण संस्थिता नमस्तस्याई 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 नमो नमह ओ महागौरीयाई नमह न्यूस विंकी ब्यूरो रिपोर्ट यूरो रिपोर्ट यूरो रिपोर्ट भ।